सबसे अच्छी दवा है मैथी का दाना, सब घर में हैं, तो जिनको भी डाइविटीज हैं उनको बोलो कि दो चमच मैथी का दाना रात को पानी में डालें, सबेरे उठके पानी को गूट-गूट से पियें और मैथी का खाएं, बहुत सरल इलाज है, तीन महीने में आप देख होता है, गुटने में दर्द है, इड़ी में दर्द है, कमर में, तो भी मैथी दाना अदबुत काम करता है, क्योंकि वात से होने वाली कोई भी बीमारी में मैथी दाना अदबुत काम करता है, और जोइंट स्ब बातेज बीमारियां हैं, बात की होने वाली बीमारी, सब घर में मैती दाने को मैंने 48 बीमारियों में उपयोग करके देखा है बराबर काम करता है गंबीर से गंबीर बीमारी और आसान से आसान बीमारी में काम है मेती दाने का एक बहुत गम्नीन बीमारी अक्सर माताओं बहनों को होती है कोई मा अगर गर्भावस्था में है तो बच्चा उत्पन होने के बाद उसका गर्भ अपने इस्थान से खिसक जाता है जिसको यूट्रस डिस्प्लेस्मेंट कहते है गर्भाशों का अपने इस्थान से खिसक जाता है अब डॉक्टर के चक्कर में अगर आप फसे तो वो तो क्या बोलता है कि ये तो आप खिसक गया अपने इस्थान से तो इसको काट के निकाल दो अगर काट के ही निकालना था तो भगवान ने दिया जियो मुर्ख तो नहीं है भगवान कम से कम डॉक्टर की तुलना में तो मुर्ख नहीं है हर डॉक्टर के पास एक ही जवाब है काट के निकाल दो काट के और जिस मा का गरभाशा कट गया उसकी जिन्दगी कट जाएगे फिर पूरी जिन्दगी उसको पीट दर्द होगा पाओं में दर्द होगा घुटने दुखते रहेंगे और इतना दर्द होगा किसी दवा से रुकेगा नहीं फिर जब उसकी मृत्यू होगी तो दर्द ठीक होगा इतना खराब है ये तो आप कभी भी कोई डॉक्टर के ये बहकावे में नहीं आना वो ये कहता है ना गर्भाशे काट के निकाल दो तो कहो जे राम जी कि तुम तुम तुमारे गर में बैटो हम कहीं और जाएंगे और आप घर में इलाज कर लो जो भी माता या बहन का गर्भाशे थोड़ा भी अपने इस्थान से हट गया है उसकी सबसे अच्छी दवा है यही मेंती का दाना इसके लड्डू बनाओ गुड़ और घीव के साथ और वो मा को रोज लड्डू खिलाओ सब रिशा आप देखना 20-25 दिन में अपने आप गर्भाशे अपने इस्थान पे आ जाए अध्मुत काम करता है यह मेती का आपको नीन नहीं आती है तो आपका यह जो अंगूठा है ना अंगूठा इसके नाखूण के दोनों साइड में मेती दाने बांद के पट्टी लगा लूँ बहुत गहरी नीन में सो जाओ गया अगूठेके नाखूण जहां खतम होते हैं उसके नस्दीक मेती दाना रखो और टेप लगा लो तोनो तरफ और आप देखो कितनी गहरी नीद आती, बहुत अद्बूत कान करता है, किसी बच्चे को कान में बहुत दर्द हो रहा है, दो-तीन मैंथी दाने डाल दो, पांच मिनट ऐसे रखो तो दर्द बंद हो जाएगा, ऐसे गर तो मैंथी दाने निकले जाएगा। मैंने बता आपको 48 बीमारियों में प्रयों किया मैंथी दान, कभी भी ये ना नहीं बोलता, रिजल्ट हमेशा देता है, और हमारे घर कोई ऐसा है नहीं, जहां मैंथी दाना मिले नहीं, अद्बूत है, आप इसको जरूर घर में रखो, बरपूर इस्तेमार करें। अवी नहीं, आप बया है, आपको 48 बीमार करें।